हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है बेस्ट नोट्स ट्यूटोरियल में। मेरा नाम है कौशिक और हम बात करेंगे आज भूगोल के बारे में, Geography के बारे में। We will be talking about geography in a quick and easy way. तो ये आपका डेमो वीडियो है। जैसा कि मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि डेमो वीडियोस आप लोगों के लिए मैंने तैयार किए हैं कि जो भी कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं वो कोर्स किस तरह से हमारा चलेगा स्क्रीनिंग में और किस तरह से हम बेसिक से बिल्कुल एडवांस तक चलेंगे। तो यहाँ पर एक शॉर्टकट लिखा हुआ है, इस शॉर्टकट को अगर आप ध्यान से देखेंगे, ऑलराइट, आपको पूरा दिखा देता हूँ नीचे तक। ये आपका पूरा शॉर्टकट है और इसमें पूरा जो भूगोल है, अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं भूगोल को तो ध्यान दीजिए कि आपको भूगोल हमेशा पहाड़ियों से ही शुरू करना चाहिए। अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हैं, बहुत बेसिक से शुरू कर रहे हैं, तो आप भूगोल शुरू कीजिए पहाड़ियों से, पहाड़ियों के नेम से, क्योंकि जो पहाड़ियाँ होती हैं उनकी जो पहाड़ियाँ हैं उनसे आपको श्रेणियाँ याद करनी हैं। जो आपकी हिल्स हैं, जितनी, अ, जो अगर आप पहाड़ियों को बोलेंगे तो आप हिल्स से शुरू करेंगे, फिर उसकी जो आपकी रेंज है वो आपको याद हो जाएंगी। तो धीरे-धीरे जब आप थोड़ा सा एडवांस लेवल पे समझने की कोशिश करेंगे, जो वेदर होता है, जो वहाँ पे विंड्स होती हैं, वो किस तरह से उनका जो उनका नेचर होता है और मौसम में जो परिवर्तन होते हैं, उन चीज़ों से हम, आ, बहुत अच्छे से उसके अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाती है अगर आपको हिल्स का बहुत अच्छा नॉलेज है। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस बनते हैं कि जो इनकी जो पहाड़ियाँ होती हैं उनमें जो उनकी टॉप, अ, हम कह सकते हैं पीक हैं, जो चोटियाँ हैं उनकी, वो कौन सी हैं, तो उनसे क्वेश्चन बनते हैं। साथ ही साथ उसके बाद अगर आपको हिल्स बहुत अच्छे से तैयार हैं तो आपको उसके साथ में नदियों को रिलेट करना बहुत अच्छे से आ जाता है। नदियाँ अगर आपको रिलेट करनी आती हैं तो आप किसी भी शहर को अच्छे से रिलेट कर पाते हैं। तो एक जो बेस है आप, उम, कहें, अ, Geography का, जहाँ से आप स्टार्ट करेंगे स्टडी करना, क्योंकि आप लोग जो मैथ्स बैकग्राउंड से होंगे, साइंस बैकग्राउंड से होंगे, उन्हें तो समझ ही नहीं आता है कि हम इन चीज़ों को कहाँ से शुरुआत करें। अचानक से स्क्रीनिंग आता है, हमें उसे क्वालिफाई करना भी है, नहीं तो हम सब्जेक्ट तक पहुँचेंगे नहीं। तो यहाँ से आप लोग शुरू कीजिए। अगर आप खुद भी कर रहे हैं, अगर आप कोर्स नहीं भी लेना चाह रहे हैं, तो ये आप एक एज ए सजेशन आप ले सकते हैं। लेकिन ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि आप हमारे साथ किस तरह से स्टडी करेंगे, मैं आप लोगों को किस तरह से बेसिक से एडवांस तक लेके जाऊंगा, चाहे आपका सब्जेक्ट कोई भी हो। उसके बाद अगर आपको पहाड़ियाँ अच्छे से आती हैं तो आपको जो खनिज हैं, जो मिनरल्स हैं और जो एलिमेंट्स से क्वेश्चन आते हैं, ऑलराइट, तो वो आपको बहुत अच्छे से याद रहेंगे। तो बेस जो है आपका वो यहाँ से शुरुआत होता है, ऑलराइट, कहीं से तो आपको शुरुआत करनी पड़ेगी। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कुछ तरीके हैं कि जिससे आप स्टडी को आप स्पीड अप कर सकते हैं। ये जो मैंने आप यहाँ पे तरीके लिखे हैं, ये आपको हर सब्जेक्ट में आपको हेल्प करेंगे, लेकिन आप अगर पर्टिकुलरली हिस्ट्री और Geography को करेंगे या Uttarakhand का जो सब्जेक्ट है हमारा उसको करेंगे, तो उसमें आपको क्या करना है, सारी चीज़ें, कुछ लोग ट्रिक्स पर ही बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं, तो सारी चीज़ें आपको ट्रिक्स पर ही डिपेंड नहीं रहना है। आपको कई लोग कहते हैं कि हमें याद नहीं होता, हम रट्टा नहीं मार सकते, तो आपको इस नेचर से भी बचना है, आपको रटना भी है। कुछ चीज़ें आप ट्रिक्स के ट्रिक्स से कीजिए, क्योंकि आप हंड्रेड परसेंट चीज़ें ट्रिक्स से नहीं कर पाएंगे, आप हंड्रेड परसेंट चीज़ें आप रट नहीं पाएंगे, हंड्रेड परसेंट चीज़ें आप समझ कर नहीं कर सकते। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, अगर कोई लिस्ट है कि Uttarakhand का जो डेवलपमेंट है, ऑलराइट, जब Uttarakhand जो राज्य बना है वो किस तरह से उसकी हिस्ट्री है, अगर वो एक लिस्ट आपको दे रखी है तो आप उसे, उसमें आपको समझने के लिए कुछ नहीं है, आपको उसे मगअप करना है, उसे आपको बिल्कुल रट्टे मारने हैं। अगर आप रट नहीं सकते हैं, थोड़ा सा आप उसमें रीजनिंग बैठा सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा उसमें समझने के लिए कुछ नहीं है, आप लोगों का उसमें आपको उसे मगअप करना पड़ेगा। ऑलराइट, कुछ चीज़ें हैं अंडरस्टैंडिंग बेस्ड, जैसा कि आपको समझना है कि जो भूगोल है उसका रिलेशन क्या है, जो हिल्स है उसका नदियों से क्या रिलेशन है और जो मिनरल्स हैं उनसे क्या रिलेशनशिप उसकी है। तीसरा जो बेस्ट पार्ट है, जो मैं बेस्ट मानता हूँ इसको, ये है आपका पिक्चराइजेशन मेथड। पिक्चराइजेशन मेथड से आप हंड्रेड परसेंट नहीं कर पाते हैं, लेकिन पिक्चराइजेशन मेथड से आप सेवेंटी परसेंट तक आप भूगोल को कर लोगे, आप Geography को कर लोगे। यहाँ तक कि आप किसी भी सब्जेक्ट से और से कर सकते हैं, मैथ्स को छोड़कर साइंस में भी आप पिक्चराइजेशन मेथड बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। पिक्चराइजेशन मेथड का मतलब है ये। अब यहाँ देखिए मैंने क्या किया है, इन्हें मैंने रेड पेन से मार्क किया है, ऑलराइट। और यहाँ जो है, जो अब मैं इसे पूरा आपको समझाऊंगा, पहले इस टॉपिक को क्लियर कर लेते हैं, लेकिन पिक्चराइजेशन से आपको समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे आपके फोर हैं या फाइव हो गए हैं, लेकिन ये आपका फोर है, ये वाला नहीं है। अरावली आपका जो है राजस्थान में है। तो आपका देखिए यहाँ से आपको फोर फोर का ग्रुप बनाना है, वन टू थ्री फोर, जो रेड से मैंने मार्क किया है। ओके, जो आपको इसकी जो पीडीएफ दी जाएगी वो इसी तरह से मिलेगी आपको पीडीएफ, तो उसमें आप प्रैक्टिस कर सकते हैं कि जो राइट है, जो रेड है यहाँ पर आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर। अब यहाँ पे देखिए ग्रुप बनाइए वन टू थ्री फोर, यहाँ पे ग्रुप बनाइए वन टू थ्री फोर, यहाँ पे भी आपका ग्रुप है वन टू थ्री फोर, और नीचे भी आपका ग्रुप है फोर का, और यहाँ पे भी फोर का ग्रुप है। तो ये आपके फोर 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 जो ग्रुप बन रहे हैं, ये आप पिक्चराइजेशन कर सकते हैं। अगर आप आंख बंद करके भी देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे जो है इस जगह पे फोर जो है वो आपकी हिल्स हैं। उनके नाम हम अभी देखते हैं किस तरह से आप लोगों को उसको याद करना है। साथ ही साथ दूसरा है आपका law of association. Law of association क्या होता है कि जैसे आप कर रहे हैं कि नाइनटीन एटी एट, नाइनटीन एटी एट क्या है कि मेरी जो है डी ओ बी है, ऑलराइट। अगर मैं बोलूँ ट्वेंटी अक्टूबर 1988, तो 1988 से मैं बहुत सारी चीज़ें मुझे याद हो जाती हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ कि जो हरिद्वार था वो Uttarakhand की बात करूँ, मैं Uttarakhand का अगर मैं हिस्ट्री याद कर रहा हूँ तो मुझे पता चल जाएगा हरिद्वार 98 में बना था। अब मुझे याद रहेगा क्योंकि ये मेरा बर्थ ऑफ ईयर है। दूसरी चीज़ है जो बंसर, बिनसर वन्यजीव विहार है, ये 1988 में बना था। और क्योंकि मेरा नाम कौशिक है इसलिए कौशिक समिति, तो ये तो आप कभी नहीं भूलेंगे कि कौशिक समिति की जो संस्तुतियाँ थी उसी से Uttarakhand बना था। तो चैनल अगर आप मेरा देख रहे हैं तो एक क्वेश्चन आपका इस तरह से तैयार हो जाएगा। अब इंग्लिश लिटरेचर की मैं बात करूँ तो यहाँ पे मैंने टी एस इलियट याद कर दिया। टी एस इलियट अब मुझे पता है, देखिए बहुत ऑब्वियस सी बात है, 1988 में तो पैदा हुआ नहीं होगा, तो 1988 से मैं 100 इयर्स पीछे चला जाऊं तो टी एस इलियट। इसी तरह से मैं बहुत सारी चीज़ों को एसोसिएशन कर सकता हूं, इससे एसोसिएट करता रहूँगा चीज़ों को। अब ये 1988 है, ये मेरी you know date of year है, तो इस तरह से मुझे क्या करना है, बहुत सारी और चीज़ें हो सकती है। जैसे मेरा नाम कौशिक है तो कौशिक से एसोसिएट कर सकता हूँ, फादर का नेम, ब्रदर का नेम, मदर, वाइफ जो भी है, सभी के नेम से आप क्या कर सकते हैं, चीज़ों को एसोसिएट कर सकते हैं। तो इससे बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे आप बहुत सारी छोटी चीज़ से भी एसोसिएट कर सकते हैं। जैसे पेन है, ऑलराइट, तो पेन से भी आप क्या कर सकते हैं, किसी कोई अपना एक अच्छा शॉर्टकट बना सकते हैं, चीज़ों को एसोसिएट कर सकते हैं। तो बहुत एसोसिएशन से ही मैं पूरा सिखाने की कोशिश करता हूँ, जैसे कि ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि देखिए यहाँ पर मैंने एक चीज़ लिखी है कि आपको स्टडी करनी होती है, उसे रिटेंशन, उसका रिटेंशन भी हमारा अच्छा होना चाहिए, तब हमें सक्सेस मिलती है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे कि अगर हम भूगोल पढ़ रहे हैं तो उसे हमें रिटेन भी करके चल चलना है। जैसे हमने यहाँ पे पहाड़ियाँ पढ़ रही पढ़ रही हैं हम लोग, यहाँ पे हमने हिल्स पढ़ ली हैं, तो उसकी जो टॉप क्या है आपकी चोटियाँ हैं या जो पीक हैं उनको हमें देखना है। हमें देखना है कि उस पहाड़ी से जहाँ जिसको हमने पढ़ लिया है उससे कोई नदी, जब हम नदियाँ पढ़ रहे होंगे तो हम उसे हिल्स से ही एसोसिएट करके पढ़ने वाले हैं। तो चलिए ये सारी चीज़ें होंगी आपके तरीके के लिए कि किस तरीके से हम आगे बढ़ने वाले हैं। अब हम आगे चलते हैं। थोड़ा सा मैं आप लोगों को ये बता दूं कि जो ये टॉपिक है इसे हम किस तरह से करेंगे। तो यहाँ पर आपका शॉर्टकट है, देखिए जो ननकू है, एक्चुअली मेरा एक छोटा भाई है, उसका नाम है ननकू, ऑलराइट। तो मैंने उसके नाम पर ये बनाया है कि ननकू, आप इसे कर सकते हैं, प्यार से उसे ननकू कहते हैं। तो यहाँ से शुरुआत होती है। जो ये चार आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं ये है आपके वन टू थ्री फोर, ये रेड वाले हैं। ओके, यहाँ से होता है नामचा बरवा, और फिर आपका आ गया एपी, ये आपका एपी है, नंदा देवी जो Uttarakhand में है, और फिर ऊपर आपको मिलेगा के टू। ओके, अब यहाँ से आ जाते हैं आगे। तो जो पूरा फॉर्मूला है पहले एक बार उसे देख लेते हैं। ननकू एक, ओके, एक अध्या। तो अब ये थोड़ा सा फ़नी है कि यहाँ पर आप अगर अध्या देखेंगे इसको तो अध्या यूजुअली जो लोग ड्रिंक करते हैं उन लोगों को ये बात पता होगी कि अध्या जो होती है हाफ को बोलते हैं, हाफ बॉटल को। तो इस तरह से बनाया है, थोड़ा फ़नी बनाने की कोशिश की है, इसलिए उसको इस तरह से लिखा हुआ है कि ननकू एक अध्या कल जा पी। अब जो कल जाके पी है तो कल जा P as soon as possible, ये थोड़ा इंग्लिश में है, इसे आप लिख भी सकते हैं एज सून एज पॉसिबल। तो अभी देखते हैं कि कौन सी चीज़ें कहाँ पर हैं। यहाँ पे हमने लिखा है नल्ला जवान नीला अन्ना, नल्ला जवान नीला अन्ना। और इस तरफ को जो है वो है आपका, ये एक्चुअल में मी क्यूब है, आपको इसे इस तरह से याद रख सकते हैं आप, मी क्यूब भी याद रख सकते हैं, ऑलराइट। तो मी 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 तीन तो यहाँ पे मी है और बी ब उसके बीच में है, तो मी मी ब मी, तो इस तरह से आपको इसे याद रखना है। तो नन को एक अध्याय कल जा P as soon as possible, नल्ला जवान नीला अन्ना। तो ये हो गया आपका नल्ला जवान नीला अन्ना यहाँ पर है। चार चार करके हम चलते रहेंगे। ये जो चार हैं आपके वो है आपके एक अध्याय, एक अध्याय। तो एक से क्या है आपका, ये हम देख चुके हैं नामचा बरवा। एक और क्वेश्चन बनता है कि आ, उत्तर से दक्षिण और दक्षिण से उत्तर की तरफ, पूरब से पश्चिम और पश्चिम से पूरब की ओर, इस तरह से हमें पूछ लिया जाता है कि कौन सा किस तरफ को होगा। तो हमें काफ़ी एडवांस लेवल पे ये चीज़ें याद हो जाएंगी अगर हमने पूरा ये फार्मूला कर लिया है। तो पूरे जो भारत की इम्पोर्टेंट आपकी आ, पूरी हिल्स हैं, पीक्स हैं, वो सारी आपको एक साथ याद हो जाएंगी। तो चलिए आगे देखते हैं। ये हो गया आपका नामचा बरवा, ये हो गया आपका ननकू से आप देख देख सकते हैं, ए हो गया आपका ए पी, एन से हो गया नंदा देवी और के से हो गया आपका के टू। यहाँ पे एक अध्याय, एक अध्याय आप आ, याद रख सकते हैं कि जो बॉटल है, राइट, तो हाफ है, तो एक अध्याय। तो यहाँ से आपको क्या करना है, एवरेस्ट और कंचनजंगा। थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखना है आपको कि मैंने यहाँ पे एक ऊपर की तरफ एक एरो बनाया है, क्योंकि कंचनजंगा पहले आता है और फिर एवरेस्ट बाद में, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आ गया कंचनजंगा एक, क्योंकि कए हो जाएगा अदरवाइज, तो इसको हमने कर लिया एक अध्याय बनाने के लिए, एक बनाने के लिए हमने इसको इस तरह से रख लिया। तो यहाँ पे आपका थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, ये हो गया आपका कंचनजंगा और ये हो गया आपका एवरेस्ट। उसके बाद है अन्नपूर्णा और फिर है आपका धौलागिरी। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पर, ये है आपका कराकोरम दर्रा लद्दाख और फिर जास्कर श्रेणी है और पीर पंजाल श्रेणी। कराकोरम, कराकोरम श्रेणी, लद्दाख श्रेणी, जास्कर श्रेणी और कल जा पी, कल जा और पी, कल जा पी, तो आपका हो जाएगा काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल। अब यहाँ से है आपका आगे देखते हैं, यहाँ पे है आपका अरावली। अब जैसे अगर आप अरावली की डायरेक्शन देखेंगे तो ये ऊपर की तरफ जाती है, ऑलराइट। तो अरावली यहाँ से होते होते इसका जो पूरी श्रेणी है ये दिल्ली तक होते हुए आप लोगों को, बाद में हम इसको पूरा डिस्कशन करेंगे कौन सी श्रेणी कहाँ तक जाती है, कौन सी जो हमारी पूरी माउंटेन की जो रेंज है वो कहाँ कहाँ तक है। तो सारी चीज़ें हम बाद में डिस्कशन करेंगे। जैसा मैंने कहा आप लोगों को बताया था अभी कि हमें इसको क्या करके रखना है, रिटेंशन बना के रखना है। तो चीज़ों को अगर हम रिलेट करके रखेंगे तो ज़रूर उसका रिटेंशन भी बना रहता है। तो यहाँ पर आते हैं आगे, ये हो गया आपका कराकोरम, लद्दाख, फिर है जास्कर श्रेणी, सॉरी यहाँ पर ये आपका ऊपर है, नीचे आ जाते हैं। ये आपका अरावली, सतपुड़ा, अजंता और पश्चिमी घाट। ये है आपका A S A P, as soon as possible. आपको इंग्लिश में याद रखना है एज सून एज पॉसिबल, बाकी चीज़ें आपको हिंदी में याद रखनी है। तो ए से हो गया आपका अरावली, दूसरा सतपुड़ा, ए से अजंता और पी से पश्चिमी घाट। अब आ जाते हैं नीचे वाले पोर्शन पे। यहाँ पर आपका है नल्ला मलाई, तो नल्ला जवान नीला अन्ना, तो नल्ला मलाई हो गया, जवान से जावड़ी और नीला, नीला से नीलगिरी जो पर्वत हैं आपकी, और नीचे आपका है अन्ना मलाई। अब आ जाते हैं इस साइड को, ये आपका मिशमी की पहाड़ियाँ, मिकिर पहाड़ियाँ, बराइल पहाड़ियाँ और आपका मिजो हिल्स। तो ये सारी Mishmi hills, Mikir hills, Barail hills और मिजो हिल्स, ये सारी आपकी हैं। तो टोटल आप लोगों को अगर आप यहाँ पर देखेंगे ध्यान से 24 जो हैं वो पूरी आप लोगों को याद हो जाएंगी। अगर आप इसके साथ में सिर्फ 15 मिनट स्पेंड कीजिए और इस मैप को देखते रहिए, क्योंकि इस मैप को आप देखेंगे तो अपने आप बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों के होते जाएंगे। जैसे अरावली कहाँ पर है, आप लोगों का जो कराकोरम है, लद्दाख है, जास्कर पीर पंजाल श्रेणी कहाँ पर है ना, आप लोगों के नंदा जो पर्वत है वो कहाँ पर है, नंदा देवी और केटू कहाँ पर है, एवरेस्ट कहाँ पर है, और ये सारी चीज़ें आप लोगों को धीरे धीरे याद हो जाएंगी। क्योंकि आप लोगों को जैसे बराइल की पहाड़ी अगर आ गया तो इससे पहले यूजुअली बराइल वर्ड हमने नहीं सुना होता है, मिशमी नहीं सुना होता, मिकिर पहाड़ियाँ हमने नहीं सुना होता है, ये यूजुअली नहीं सुनाई देती हैं। बाकी चीज़ें कुछ कुछ हमें जैसे एवरेस्ट हो गया, कंचनजंगा हो गया, नंदा देवी है, ये चीज़ें हमने सुनी होती हैं। तो इस तरह से ये हमारा मेथड है जिससे कि आप एक अ, सिर्फ एग्ज़ाम पर्पज़ से ही नहीं, आप लोगों को बहुत अच्छा इंटरेस्ट भी आएगा इससे कि हम बहुत एसोसिएटेड वे में पढ़ रहे हैं, हमें जो भूगोल है या हम बात करें हिस्ट्री है, उन चीज़ों का अच्छा नॉलेज भी साथ-साथ में होता जाएगा। तो ये आपका अ, जो ग्रुप सी की और वैकेंसीज़ हैं उसमें भी अगर आप लोग फिल करते हैं तो बहुत अच्छा आप लोगों को इसमें हेल्प मिलने वाली है। तो अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं, हम लोगों से एसोसिएट होना चाहते हैं, तो आप लोग ज़रूर व्हाट्सएप कीजिए और हमसे जुड़िए। शुरू करते हैं तैयारी। पाँच तारीख से हमारा जो बैच है वो शुरू होने वाला है, fifth December we will be starting our batch. So till then, good bye, see you there.